Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे UGC NET दिसंबर 2022 का Online Form आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में और इस रिक्रूटमेंट से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर फ्रेंड्स आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है UGC NET का, जिसके लिए फ्रेंड्स आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे और इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाएंगी। आप फ्रेंड्स एप्लीकेबल है, एलिजिबल है, अप्लाई करना चाहते हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और सारी जानकारी आपको इस नोटिफिकेशन सेक्शन में देखने को मिल जाती है। बात करते हैं इसके Form Apply प्रोसेस के बारे में और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करेंगे। सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, आप इस टैब पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ से इंफॉर्मेशन बुलेटिन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस आपकी जो लगने वाली है उसकी जानकारी आपको यहाँ दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की जानकारी दी गई है, पेमेंट की जानकारी दी गई है, साथ में आपको यहाँ पासवर्ड कैसा बनाना है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से डाटा को डिक्लेयर करेंगे, क्लिक here to proceed पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका जो फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले है कैंडिडेट का नेम। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो नाम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और इसके बाद फ्रेंड्स एंटर करना है आपको आपका फादर नेम और उसके बाद आपको एंटर करना है आपका मदर नेम। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद है आपका DOB means date of birth. तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। जेंडर आपको सेलेक्ट करना है और कोई भी आईडी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड में एनी अदर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके अपने आधार कार्ड का नंबर प्रोवाइड कर देंगे। इसके बाद है कॉन्टैक्ट डिटेल्स। आपका फ्रेंड्स जो भी एड्रेस है, पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं वो आप यहाँ सेक्शन में लिखेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो सब लोकल्टी है वो आपको यहाँ पर देनी होगी। इसके बाद लोकल्टी आपको यहाँ देनी है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है आपका कंट्री, आपका स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट। तो ये बेसिक आपका जो आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। आपका मेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है। अगर आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो परमानेंट एड्रेस है और जो आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं। अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर देंगे। इसके बाद आपको बनाना है पासवर्ड। पासवर्ड कैसा होना चाहिए तो पासवर्ड में upper case, lower case, numerical value और स्पेशल कैरेक्टर इस पासवर्ड में होना जरूरी है। अगर सैंपल के तौर पर बात करें तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सैंपल लिख रहा हूँ, जैसे आपने अपर केस यूज कर लिया, आपने यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ कर लिए, आपने नंबर्स यूज़ कर लिए और special character at the rate star hash आप कोई भी पासवर्ड में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से पासवर्ड आपको बनाना है। कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको यहाँ से लेना है, उस सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर देना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद आपको यहाँ से डाटा को सबमिट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स सेकंड स्टेप में अब आपको यहाँ पर प्रीव्यू चेक करना है, जिसमें आप चेक करेंगे कि आपका नाम, gender, date of birth, address, father name, mobile number, mother name या मेल आईडी ये बिल्कुल सही है। आप इसे यहाँ से एग्री करेंगे और उसके बाद सबमिट एंड सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके पास फ्रेंड्स एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करना होगा। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद आपको वेरीफाई मेल आईडी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक मिलता है सिक्योरिटी कोड। तो आपको फ्रेंड्स जो भी सिक्योरिटी कोड दिया गया है ये सिक्योरिटी कोड आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से सबमिट कर देना है डाटा को। डाटा सबमिट होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पास मेल आईडी पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी भी आपको यहाँ पर डालकर वेरीफाई करनी होगी। तो फ्रेंड्स ओटीपी वेरीफाई करने के बाद देखिए दोनों ही ऑप्शंस आपकी वेरीफाई हो जाएंगे। इसके बाद अब आपको कंप्लीट करना है एप्लीकेशन फॉर्म। सबसे पहले फ्रेंड्स आप पर्सनल डिटेल सेक्शन पर जाएंगे, जहां पर फ्रेंड्स आपको यहां पर देखिए नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है, आपकी कैटेगरी कौन सी है वो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। डायबिटिक कैंडिडेट हैं तो यस या नो कर सकते हैं। एनुअल इनकम कितनी है आपके पेरेंट्स या गार्जियन की, उसकी जानकारी आपको देनी है। इसके बाद अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप सेलेक्ट कीजिए, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। इसके बाद है आपका सब्जेक्ट नेम जो कि पोस्ट ग्रेजुएट एग्जाम में आपका रहा है। तो आपको देखिए मल्टीपल लिस्ट यहाँ पर मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग जो भी सब्जेक्ट आपका यहाँ पर रहा है पीजी में आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सिंपली इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपसे पूछेगा आपके पास आधार कार्ड नंबर है या नहीं है। अगर आपके पास आधार कार्ड नंबर है तो आप यहाँ पर यस करेंगे, ओके करेंगे और इसके बाद तीन ऑप्शंस आपसे पूछा जाएगा। सबसे पहले आप अपने आधार कार्ड नंबर को साझा करने के लिए तैयार है, आपके आधार कार्ड पर जानकारी वह नहीं है जो आवेदन पत्र में दर्ज की गई है और आपने आधार कार्ड को नंबर को साझा करने के लिए आप सहमत नहीं है। आप इनमें से कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें, पर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर पहले ऑप्शन को टिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से डिक्लेयर कर कर इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से सबमिट एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है अप्लाई फॉर का। अब देखिए आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फ्रेंड्स आप जेआरएफ एंड असिस्टेंट प्रोफेसर दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो दो ही ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिलते हैं। तो इनमें से फ्रेंड्स आप किसी भी ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, आप जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सब्जेक्ट जो, जो है चूज करनी है एनईटी के लिए। तो आपको यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट्स की जो लिस्ट है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी सब्जेक्ट आप चूज करना चाहें वो आप कर सकते हैं। क्वेश्चन पेपर मीडियम आप कैसा लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद है friends first choice for exam city, वो आपको यहाँ पर चूज करना है। अब आपको सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जो है लिस्ट मिलेगी आपके स्टेट की। इसके बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पर सेंटर्स चूज करने हैं, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप लेना चाहें आप यहाँ पर सेंटर्स ले सकते हैं चार।
इसके बाद फादर या गार्जियन का ऑक्यूपेशन क्या है, इनमें से आप जो भी ऑप्शन को सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद उनकी क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको सेलेक्ट करनी है। मदर का क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स वो क्या काम करती हैं, तो यहाँ पर अगर वो हाउसवाइफ हैं तो आप अदर को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद उनकी भी क्वालिफिकेशन आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद इस कैप्चा कोड को डालकर सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने आएगा क्वालिफिकेशन का। सबसे पहले है पीजी डिग्री। अब यहाँ पर देखिए पास है तो पास सेलेक्ट कीजिए, अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको देना है तो मैक्सिमम दो सौ दो हज़ार बाईस तक का ऑप्शन है। अगर आप अपेयरिंग करते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको 22, 23 और 24 के ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग सेलेक्ट करेंगे, अगर आप पास आउट हैं तो आप पास आउट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कोर्स या स्ट्रीम का नाम आपको सेलेक्ट करना है, तो आपके पास देखिए कोर्स या स्ट्रीम के नेम मिल जाते हैं तो आप यहाँ पर उसे सेलेक्ट करेंगे। फाइनल ईयर या फाइनल ईयर रिजल्ट अवेटेड है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप उसे सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका ये पास आउट है तो आप ऑटोमेटिक आपको नॉट एप्लीकेबल का ऑप्शन मिलेगा। क्वालिफाइंग एग्जाम कहाँ से किया है आपने, इंडिया या आउटसाइड इंडिया, वो आपको सेलेक्ट करना है। क्वालिफाइंग एग्जाम का जो स्टेट है वो कहाँ से आपने स्टेट से किया है तो आप स्टेट सेलेक्ट करेंगे। बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम क्या है तो आपको यहाँ पर आपके फ्रेंड्स बोर्ड या यूनिवर्सिटी का जो नाम है वो आपको यहाँ पर सर्च करना होगा। आप चाहे तो मैनुअली लिख सकते हैं या फ्रेंड्स आप कोई भी एक वर्ड लिख सकते हैं और उससे रिलेटेड आप जो वर्ड है वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स रिजल्ट मोड में आपका परसेंटेज सिस्टम है या सीजीपी सिस्टम है वो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपका परसेंटेज सिस्टम है तो फ्रेंड्स आपको टोटल मार्क्स और आपके मार्क्स ऑब्टेन की जानकारी आपको देनी है, आपकी परसेंटेज आ जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो एक कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड फिल करना है और सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आपसे पूछा गया है कुछ एडिशनल डिटेल्स जिसमें एमफिल की जानकारी है, तो आप एमफिल या पीएचडी या आपके पास फ्रेंड्स कोई भी रिसर्च या एक्स सर्विसमैन डिटेल्स है तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो ऑप्शंस हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। नहीं है तो आप इसमें नो करेंगे और इसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप फ्रेंड्स सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद आता है फ्रेंड्स आपके सामने डॉक्यूमेंट अपलोड सेक्शन, तो यहाँ पर फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं जेपीजी फॉर्मेट में। ब्राउज पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर आप इसे अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो फोटो एंड साइन है उसमें फ्रेंड्स अभी आपका कुछ एरर आ रहा है, तो अभी आपको ट्राई नहीं करना है क्योंकि फॉर्म अभी स्टार्ट ही हुए हैं, तो हो सकता है अभी कोई सर्वर इशू हो। तो आप जैसे ही यहाँ पर जैसे साइन अपलोड हुआ है ऐसे ही जब आपका फोटो अपलोड हो जाएगा इसके बाद आपको फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलेगा और अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट यहाँ से कर पाएंगे। फाइनल सबमिट होने के बाद फ्रेंड्स अपने एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हैं और आपका पेमेंट अगर आपको करना है तो आप किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से अपने पेमेंट को वेरीफाई कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा सेकंड वीडियो बनाने का जिसमें हम आपको सेकंड जो आपकी जो आगे का पार्ट्स है वो आपको डिटेल में बताएं कैसे आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। बाकी की जानकारी अभी के लिए आप फ्रेंड्स Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर पाएंगे। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो 17 जनवरी 2023 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब अवश्य जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.